असलाम अलेकम, वेल्कुब टू मॉम्स किचन, I hope you are all doing great, I am all so well, alhamdulillah कॉर्मा चिकन का हो, बीफ या मटन का, तीनों वराइटीस में बेहत पसंद की जाने वाली डेश है और इनमें सबसे ज़्यादा फेमस और पसंद की जाने वाली डेश चिकन कॉर्मा है जो की ओरिशनेट हुई इंडियन सबकॉंटिनेंट में, जिसमें योगर्ट, मीट, वेजिटेबल्स, डिफरेंट स्पाइसी और सूप स्टॉक या पानी के साथ एक ठिक गरेवी तियार की जाती है आईए आज हम भी ऐसा ही एक देहली स्टाइल देगी चिकन कॉर्मा बनाते हैं जिसके लिए चाहिए हमें आईल टू कप, अनियन थ्री लार्ज साइज, प्यास को बारीग काट ले, प्यास को आईल में अच्छे से फ्राई करें जब तक ये बिलकुल गॉल्डन हो जाएं, लाइक दिस, प्यास हमारे ब्राउन हो चुके हैं, हम इने आईल से निकाल लें बची हुए आईल में हम एड़ करेंगे, बे लिव्स थ्री यानि करीब अत्ता, टू ब्लेक कार्डिमम यानि बड़ी लाइची, तू सिनमन स्टेक यानि दार चीनी, फोर तू फाइब कलोस यानि लॉंग, थ्री ग्रीन कार्डिमम यानि सबस लाइची, तू स्टार अने यानि भूल बाद यान, होल ब्लेक पेपर, वन टी स्पोन यानि साबुत काली मेर्च, किमन सीट, हाफ टेबल स्पोन यानि सफैद जीरा, ओल में हलका सा सोथे करेंगे स्पाइस को, अब हम इसमें एड़ करेंगे, टू टेबल स्पोन जिंचर गार्लिक पेस्ट, यानि लस इसे साथे करेंगे, अब हम इसमें एड़ करेंगे, चिकन, वन केजी, यानि थाउजन ग्रैम्स, चिकन को हमने तब तक फ्राइ करना है, जब तक इसकी खीक खत्म ना होजे, इसका पानी ड्राय हो जाए, और इसका कलर चैंज ना हो जाए, अब हम इसमें प्योरी एड़ करेंगे, जिसमें चाहिए थे हमें फ्राइड अनियन, जो हमने प्यास फ्राइ किये थे, वन काप योगर्ट, यानि एक कप दही, अब हम इन तीनों चीजों का पेस्ट नालेंगे, और इसे चिकन में अट करेंगे, थोड़ी देर के लिए भूनेंगे, ताकि दही का पानी होश्क हो जाए, अब इसमे अट करेंगे, कुमन सीद पावडर यानि जीरा पावडर, आफ टीजपोन, तरमेरिक पावडर यानि हल्दी पावडर, आफ टीजपोन, कॉरियंडर पावडर यानि धन्या पावडर, आफ टेबल स्पोन, हम टोमाटो लेंगे, फोर लार्ज साइज, यानि चार बड़े साइज के टोमाटो लेंगे, हम उन्हें बॉइल करेंगे, उन्हें पील करेंगे, और उनकी एक प्योरी रेडी कर लेंगे, थोड़ी देर के लिए टोमाटो प्योरी में भीन पूनेंगे, अब इसमें आट करेंगे red chili powder यानि सुर्ख मिर्च पाउडर 2 teaspoon red chili flax half tablespoon यानि कुटी लाल मिर्च salt आट करेंगे 2 teaspoon या फिर अपनी टेस्ट के मताबिक चिकन को अच्छी तरह भूनेंगे जब मरा चिकन भून चाहे अब हम इसमें एट करेंगे फिनों ग्रीक लीफ्स यानि खोश्क सुरी में थी और चिकन को अच्छे से भूनेंगे अब हम इसमें एट करेंगे पानी पानी हम इतना एट करेंगे कि चिकन अच्छे से गल जाए मेल्ट इन माउथ हो और ग्रेवी भी ठीक हो जाए अब हम इसे पकने के लिए छोड़ देंगे 10 से 15 मिनट के लिए कोर्मा हर जगा अपने कल्चर और टेस्ट के हिसाब से बनाया जाता है आप भी कॉमेंट कीजिएगा आपके सीटी में कैसे बनाया जाता है देली स्टाइल देगी चिकन कॉर्मा बिल्कुल रेड़ी है हम इसमें एड़ करेंगे आल स्पाइस यानि गर्म साला वान टी स्पून फ्रेश करियंडर लेश यानि सब्स धनिया गार्निश के लिए हमारा देली स्टाइल देगी चिकन कॉर्मा बिल्कुल रेड़ी है आप इसे गर्म नान और चपाती के साथ सर्व कीजिए अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तुक कमेंट कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन का बटन प्रेस कीजिए सी यू सून इन लेक्स्ट वीडियो इन्शाला अपना ह्याल रखियेगा तिल देन अल्ला हाफिज